गणित के सूत्रों और नियमों में BGA व्यन्जकों का प्रयोग करना मिथ्याधारनाई आज हम देखेंगे गणित के सूत्रों और नियमों यानि Formulas and Rules of Math में BGA व्यन्जकों यानि Algebraic Expressions के प्रयोग से संबंधित मिथ्याधारनाई कुछ उदारनों से हमने इस विशे को अच्छे से जाना अब आएए इससे जुड़ी कुछ मिथ्याधारनाई समझें संख्या प्रतिरूपों के व्यन्जक बनाने और उन्हें हल करने में अकसर कुछ गलतियां हो जाती है आएए एक उदारन से इसे समझते हैं यदि आपके पास ए टौफियां हैं और आपके भाई के पास आपसे दुगनी टौफियां हैं तो अगर आपको हर एक मिनट चार-चार टौफियां और मिलती जाएं तो चौथे मिनट में आपके पास कुल कितनी टौफियां होंगी अब अगर आपके पास ए टौफियां हैं तो आपके भाई के पास दो ए टौफियां होंगी जैसा कि हम जानते हैं कि प्रती एक मिनट में आप दोनों को 4-4 टौफियां और मिलेंगी तो पहले मिनट के बाद आपके पास टौफियां होंगी A जमा चार जिसे हम पहला पद मान कुछ इस तरह दर्शा सकते हैं अब अगले प्रती एक मिनट के बाद हमें चार टौफियां और जोडनी है तो इस प्रकार दूसरा पद होगा ए जमा चार जमा चार यानि ए जमा चार गुना दो बराबर ए जमा आठ तीसरा पद होगा ए जमा चार जमा चार जमा चार यानि ए जमा चार गुना तीन बराबर ए जमा बारह और चौथा पद होगा ए जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार यानि ए जमा चार गुणा चार बराबर ए जमा सोलह अताह आपके पास चौथे मिनट के बाद टौफियां होंगी ए जमा सोलह इस प्रकार एन्मा पद होगा एक जमा चार N तो हम कह सकते हैं कि N मिनट के बाद आपके पास टौफियों की संख्या होगी A जमा चार N यहाँ N कुल मिन्टों की संख्या को दर्शाता है यदि आप इस बियंजक में N का मान 1, 2, 3 आदी रखें तो आपको प्रती एक मिनट में टौफियों की संख्या प्राप्त होगी अता टौफियों का संख्या प्रती रूप होगा A जमा चार A जमा आठ A जमा बारह A जमा सोलह इसी प्रकार A जमा चार N इसी प्रकार आपके भाई के पास पहले मिनट के बाद टौफिया होगी 2A जमा चार जिसे हम पहला पद मान कुछ इस तरह दर्शा सकते हैं अब अगले प्रती एक मिनट के बाद हमें चार टॉफ या और जोड़नी है तो इस प्रकार दूसरा पद होगा 2A जमा 4 जमा 4 यानि 2A जमा 4 गुणा 2 बराबर 2A जमा 8 तीसरा पद होगा 2A जमा 4 जमा 4 जमा 4 यानि 2A जमा 4 गुणा 3 बराबर 2A जमा 12 और चोथा पद होगा 2A जमा 4 जमा 4 जमा 4 जमा 4 यानि 2A जमा 4 गुणा 4 बराबर 2A जमा 16 अता आपके भाई के पास चौथे मिनट के बाद टौफियां होंगी 2A जमा 16 तो हम कह सकते हैं कि N मिनट के बाद आपके भाई के पास टौफियों की संख्या होगी 2A जमा 4N ध्यान दीजिए कि शुरुवात में आपके भाई के पास आपसे दुगनी टौफियां थी परंतु प्रती एक मिनट आपके भाई को आपके जितनी ही टौफियां और मिली जिनकी संख्याद चार है कई बार बच्चे प्रती एक मिनट की टौफियों को भी दुगना कर देती है जिससे उन्हें पहला पत कुछ इस प्रकार प्राप्त होता है दो ए जमा चार गुना दो यानि दो ए जमा आठ जो की गलत है सिर्फ ए को दो से गुना करना है ना की एन को तो सही प्रती रूप के अनुसार आपके भाई के पास टौफियां होंगी दो ए जमा 4, दो ए जमा 8, दो ए जमा 12, दो ए जमा 16, इसी प्रकार दो ए जमा 4N आज हमने देखी गनित के सूत्रों और नियमों में बीजिय व्यंजकों के प्रयोग से संबंधित मिथ्यधारनाई आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिध्यधारनाई दूर हुई होंगी धन्यवाद